Hello guys, welcome to my channel tarot and you, this is Manisha. Friends, आज मैं आप लोगों के लिए रीडिंग करने वाली हूँ यूनिवर्स आपको कौन सी ब्लेसिंग देने वाली है। मोस्ट वांटेड टॉपिक है, सबसे ज़्यादा वोट इस टॉपिक को मिले हैं, तो मैं आपके लिए लेके आई हूँ आपका फेवरेट टॉपिक। देखते हैं आपकी लाइफ में कौन सी ब्लेसिंग यूनिवर्स आपको दे रही है। यूनिवर्स के मैसेज चेक करते हैं आपकी लाइफ में क्या होने वाला है। मैं आपके लिए कार्ड शफल कर रही हूँ, जब तक आप प्रे कर लें, अपने बारे में सोचें, अपने भगवान के बारे में सोचें, ताकि आपको आज मेरी इस वीडियो में एक्यूरेट गाइडेंस मिल सके। कौन सी ब्लेसिंग आपको मिलने वाली है, कौन सी ब्लेसिंग आपको मिलने वाली है। देखिए, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन आपकी लाइफ में रहा है, अब आपको क्लैरिटी मिलने वाली है अपनी स्पिरिचुअल जर्नी के लिए। आप अब लाइफ में काफ़ी कुछ सीखने वाले हैं, नया नया सीखेंगे, क्रिएटिविटी बहुत ज़्यादा आपकी लाइफ में बढ़ जाएगी, आप बहुत बिजी रहेंगे, आपके पास टाइम कम होगा, ये मुझे दिख रहा है। और एंजल्स की ब्लेसिंग भी आपके साथ दिख रही है। और अब आप खुद एक अर्थ एंजल की तरह लाइफ में आगे बढ़ने वाले हैं, आपको क्लैरिटी मिलने वाली है आपके सोल पर्पस के लिए, ये मुझे दिख, ये मुझे देख, दिख रहा है। इसके अलावा देखते हैं और क्या ब्लेसिंग आपको मिलने वाली है। पॉजिटिव चेंज आने वाला है। जो कुछ भी स्ट्रगल आपने इस वक्त अपनी लाइफ में सहा है वो सब कुछ बदल जाएगा, सिनेरियो चेंज होगा, आप एक वॉरियर की तरह लाइफ में आगे बढ़ने वाले हैं। आपके स्पिरिट एनिमल भी आपको गाइड कर रहे हैं, आपको इस जर्नी पर पूरा सपोर्ट किया जाएगा और आपकी लाइफ में अब जो पॉजिटिव चेंज आने वाला है उसके लिए रेडी हो जाए। ये मुझे दिखता है कि आप एक राइड पे लेके, राइड पे जाने वाले हो, एक स्पिरिचुअल राइड आपकी होने वाली है ये, जहां पे आपको एनिमल स्पिरिट, आपके गाइड का सपोर्ट आपको मिलेगा। इसके अलावा कौन सी ब्लेसिंग आपको मिलने वाली है? पॉजिटिव चेंज मिल रहा है, क्लैरिटी मिल रही है, आपको आपके सोल पर्पस के बारे में पता चल रहा है और कोई लव्ड वन है जिसको आप बहुत ज़्यादा मिस करते हैं, उन वो आपकी लाइफ में कम बैक करते हुए भी दिखाई दे रहे हैं, जिनकी यादों में आप खोए हुए हैं। क्योंकि यहाँ पे देखिए एक कपल है, ध्यान से देखिए तो यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आपके रिलेशनशिप में काफ़ी कुछ अच्छा होने वाला है और जिसके साथ अभी आप नो कांटेक्ट में हैं, आप फिर से कांटेक्ट में आएंगे। और यहाँ पे मुझे फैमिली मैटर भी दिखता है, जो लोग भी अपनी फैमिली को लेके कंसर्न है, फैमिली में जो प्रॉब्लम चल रही थी वो प्रॉब्लम हील होती हुई नज़र आ रही है मुझे। और आप एनिमल्स के लिए कुछ काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं मुझे। यहाँ पे बहुत सी एनर्जी है, जो लोग भी यहाँ पे स्पिरिचुअल जर्नी पर हैं, आप एनिमल के लिए कुछ करते हुए दिखाई दे रहे हैं, कुछ मुझे बच्चों के लिए कुछ करते हुए दिखाई दे रहे हैं। ये चेंज आपकी लाइफ में अभी आने वाला है, लेकिन अभी आपकी पर्सनल ग्रोथ ज़्यादा दिख रही है। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि अभी आप वो कुछ बड़े लेवल पे कर रहे हैं, बट बहुत अच्छा हो रहा है, बट आपकी पर्सनल ग्रोथ हो रही है, आपकी पर्सनल लाइफ में रिलेशनशिप अच्छे हो रहे हैं, पॉजिटिव चेंज आपकी पर्सनल लाइफ में आ रहा है। जिनके साथ भी आपके रिलेशन खराब थे वो अब अच्छे होंगे। अगर बच्चों के साथ अगर आपकी अभी तक नहीं बन रही थी तो बच्चों के साथ भी मुझे अच्छा मैसेज दिख रहा है कि आप अपने बच्चों के साथ भी अच्छा टाइम स्पेंड कर रहे हैं। Let go, have a fun celebration. आपकी लाइफ में अब बहुत बड़ा सेलिब्रेशन होने वाला है। खुशियां ही खुशियां आपकी ज़िंदगी में आने वाली हैं। एक के बाद एक पॉजिटिव मैसेज जो मुझे एंजल दे रहे हैं वो यही है कि अब आपकी लाइफ में बहुत कुछ होना है। Let go, यहाँ पे let go भी है, let go कर दीजिए जो कुछ भी आपके साथ हुआ। अब रेडी हो जाएं जो पॉजिटिव चेंज आपकी लाइफ में होने वाले हैं। ब्यूटीफुल रीडिंग है गाइज। आप लोगों आप लोगों ने ये टॉपिक चूज किया, मुझे भी अच्छा लगा। इसके लिए मैं जो रीडिंग कर रही हूँ वो रीडिंग करते हुए भी मुझे अच्छा लगता है। अभी और देखते हैं यहाँ पे सी क्लैरिटी कार्ड यहाँ पे क्यों आया है। एंजल हमको गाइड करें और ज़्यादा डिटेल में हमको मैसेज दें। यहाँ पे मेरे पास थ्री मैसेजेस आए हैं। Clarity, wow, the high priestess, आपकी इंट्यूशन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होने वाली है। एक ये ब्लेसिंग मिलेगी, आप अपने एंजल से डायरेक्ट कम्युनिकेट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। नंबर टू की यहाँ पे एनर्जी है, आपका नाम नंबर एम से स्टार्ट हो रहा है, एम ज्यादा है, ई है, सी है, एफ नम है, यहाँ पे टी है, एस बी है। तो हाई प्रिस्टेस यहाँ पे मुझे ज्यादा नजर आ रहा है कि आपकी लाइफ में जो क्लैरिटी मिलने वाली है, मीन्स अब आप अपनी इंट्यूशन को फॉलो कर पाएंगे और आप अपने एंजल से जुड़ पाएंगे। डायरेक्ट कम्युनिकेट आपका आपके एंजल से होगा, जिससे आपकी साइकिक एबिलिटीज भी बढ़ेगी, पावरफुल हो जाओगे, आपकी साइकिक पावर और ज़्यादा पावरफुल होगी। आप मेडिटेशन बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, ये मैं देख रही हूँ, जिससे जो लोग भी मेडिटेशन करेंगे, अपने एंजल से जुड़ेंगे, आपको एक इम्पोर्टेंट वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन मिलने वाली है आपके एंजल से, जिससे आपको क्लैरिटी मिलेगी आपके सोल पर्पस से। बट बी एट पीस, शांति में रहना है। स्ट्रेस में एंजल आपसे कांटेक्ट नहीं कर पाएंगे, ना ही आप अपने एंजल्स के मैसेज समझ पाएंगे। अगर आप स्ट्रेस होके एंजल से जुड़ते हैं तो देखिए स्किप भी कर सकते हैं आप इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन को, तो ध्यान दीजिए, बी एट पीस, शांत रहें, आपको ये मैसेज दिया जा रहा है।
ठीक है, एक और मैसेज है क्लैरिटी में, ये कार्ड्स अपने आप आए थे तो मैं इनको भी देख लेती हूँ। You have invested wisely, कहीं पे आपने कुछ इन्वेस्ट किया है तो पेशेंस रखें, वेट करें थोड़ा सा, चीजें ठीक होंगी, आपकी प्रोग्रेस होगी। जो भी आपने प्लान किए हैं वो सब प्लान आपके सक्सेसफुल होने वाले हैं। जो लोग भी डिसीजन ले चुके हैं, इन्वेस्ट कर चुके हैं कहीं पे भी, आपके वो प्लान सक्सेसफुल होने वाले हैं। ये यूनिवर्स आपको मैसेज दे रही है। यहाँ पे हमारे पास मैसेज है, you need not go through your current challenges alone. आप अपनी इस जर्नी पर अकेले नहीं हैं, आपको ये चैलेंज अकेले पार करने की जरूरत नहीं है। हेल्प आपके आसपास है, आपको दी जा रही है, पूरा यूनिवर्स आपके साथ है। बट आपको नेगेटिव थॉट्स क्रिएट जो कर रहे हो वो आपकी लाइफ में थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं, तो इसलिए अपने नेगेटिव थॉट्स के ऊपर आज से अभी से कंट्रोल करना सीखें, ये आपके अपने हाथ में है। ठीक है, आप चाहे तो हमारे पास से एनर्जाइज क्रिस्टल भी ले सकते हैं for healing purpose. Moving forward, ये यहाँ पे कार्ड क्यों आ रहा है देख लेते हैं। पॉजिटिव चेंज क्या है आपकी लाइफ में। सॉरी, मैं तो दूसरा डेक यूज कर रही थी, ये वाला। मूविंग फॉरवर्ड, यहाँ पे कार्ड क्या है, कौन सा पॉजिटिव चेंज आपकी लाइफ में आने वाला है देखते हैं। फोर ऑफ एरियल, देखिए रिलेशनशिप में तो बहुत ही अच्छा पॉजिटिव चेंज है और यहाँ पे मनी वाइज भी मुझे मैसेज मिल रहा है। आपको ना एक तो सेविंग सीखनी होगी, एक ये चीज है, पॉजिटिव चेंज आएगा, आपको ना इतनी क्लैरिटी होगी कि आप मनी को सेव करेंगे। आपके पास ऐसे आइडिया आएंगे कि आपके पास मनी आएगी, ठीक है, मनी को सेव कैसे करना है, कहाँ पे स्पेंड करना है, ये अच्छे विचार मुझे आपके अंदर चेंज नजर आ रहे हैं। जब भी आपको कुछ देना है या आपको रिसीव करना है, आप रेजिस्ट ना करें किसी भी चेंज को, आप ओपन अप रहें जो भी चेंज आपके पास आ रहे हैं लाइफ में, ठीक है। तो ये चेंज, पॉजिटिव चेंज जरूर आएगा कि आप रिलेशनशिप में तो अच्छा करेंगे ही, साथ साथ में आपको मनी का यूज किस तरह से सही तरीके से कैसे करना है, कहाँ पे इन्वेस्ट करना है, ये एक चेंज आपके अंदर आएगा। मनी स्पेंड करेंगे आप राइट जगह पर, क्योंकि अभी क्या होता है आपको समझ नहीं आता होगा, मनी आता भी है तो आप गलत जगह पे या बहुत ज्यादा एक्सपेंसेस यहाँ पे मुझे होते हुए दिख रहे हैं। तो आपको ये भी चूज करना है कि जहां पे भी आप मनी स्पेंड कर रहे हैं वो क्या सही है क्या गलत, ये चीजें आपके अंदर मुझे पॉजिटिव चेंज नजर आ रहा है कि आप समझ पाएंगे। मेमोरीज का देख लेते हैं, यहाँ पे कार्ड क्या आता है इसको क्लैरिफाई करते हैं।
कॉन्फिडेंस तो आएगा ही, करेज तो आपके अंदर आएगा ही, ठीक है। अभी क्या है कि लव्ड वन के लिए कार्ड है कि आप किसी का वेट कर रहे हैं, वो आपकी लाइफ में कम बैक कर रहा है, ठीक है। बट आपको यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे एक इमेज है, यहाँ पे हॉर्स है, उसके ऊपर एक वुमन है जो बढ़ रही है आगे, पीछे मुड़ के नहीं देख रही है। मतलब आप किसी के साथ अटैच नहीं हो रहे, चल आप अपनी जर्नी पर रहे हैं, कौन आया कौन गया आपको फर्क नहीं पड़ रहा है। ये चेंज आपकी लाइफ में आने वाला है कि अगर आपके वो पर्सन भी वापस आते हैं, अब आपको आगे बढ़ने से वो भी रोक नहीं पाएंगे, क्योंकि आपने अपने आप को चूज कर लिया है, आपने अपनी जर्नी को चूज कर लिया है और निकल पड़े हैं आगे बढ़ने के लिए। आप उनको, उनके ऊपर ज्यादा डिपेंड नहीं हो रहे हैं, उनको एंटरटेन नहीं कर रहे हैं। ये मुझे डिसीजन दिख रहा है आपका लेते हुए, एक पैशन नजर आ रहा है आपका, ये आपको लाइफ में आगे बढ़ाएगा। ये चेंज आपके अंदर आने वाला है, यूनिवर्स की ब्लेसिंग है। अटैचमेंट आपकी खत्म होने वाली है और डिटैच होगे, प्यार रहेगा लेकिन आप किसी के ऊपर डिपेंड नहीं होंगे। ये एक पॉजिटिव चेंज, ये एक ब्लेसिंग आपकी तरफ बढ़ रही है। सेलिब्रेशन देखते हैं इसके लिए क्या कार्ड है। सेलिब्रेशन कार्ड यहाँ पे क्यों है, एंजल हमको गाइड करें। टू ऑफ राफेल, देखिए यहाँ पे है, आप रिलेशनशिप को लेके कंसर्न है तो वो भी चीज़ें मुझे हील होती दिखाई दे रही है। Archangel Gabriel, archangel Ariel, archangel, Raphael, तीन एंजल्स की ब्लेसिंग यहाँ पे आपके साथ है। आप बहुत ज़्यादा एक मतलब दोनों मिलके आगे जाके कुछ ऐसा चेंज कर सकते हैं आप अपने पार्टनर के साथ। यहाँ पे कुछ ऐसा होने वाला है जो आपकी लाइफ में एक वंडरफुल चेंज लेके आएगा। आपको गिव अप नहीं करना है, जिसको भी आप प्यार करते हैं गिव अप मत करें, बस अटैच नहीं होना है। आप दोनों के रिलेशन में भी यहाँ पे मुझे एंजल ब्लेसिंग नजर आ रही है कि वो हील कर रहे हैं, आप दोनों को फिर से एक साथ लेके आया जाएगा। यूनिवर्स आपको ये ब्लेसिंग दे रही है। और कोई इंपॉर्टेंट मैसेज देख लेती हूँ जो स्किप हो गया हो आपके लिए। मैं चाहूंगी गाइड मुझे मैसेज दे, कोई भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो आपको नहीं मिल पाई हो इस वीडियो में, अभी भी कुछ इम्पोर्टेंट रह गया है तो प्लीज़ मुझे गाइड करिए यूनिवर्स मेरे व्यूअर के लिए। और क्या ब्लेसिंग मिलने वाली है आपसे, प्लीज़ यूनिवर्स गाइड मी, कौन सी ब्लेसिंग मिलने वाली है। ट्रांसफॉर्मेशन, अब आपकी लाइफ बदल जाएगी, टॉक्सिसिटी खत्म हो जाएगी, जो भी परेशान कर रहे थे या तो वो बदलेंगे या तो फिर निकल जाएंगे, ये चीज दिख रही है। आप अब स्पिरिचुअल जर्नी पर और ज्यादा आगे बढ़ने वाले हैं, आपकी बहुत ज्यादा ग्रोथ होने वाली है, प्रॉस्पेरिटी आपको मिलने वाली है। यही मैसेज आया है आपके लिए कि ट्रांसफॉर्मेशन है। ट्रांसफॉर्मेशन एक न्यू बिगनिंग होती है, स्ट्रगल का टाइम खत्म हो गया है, अब नई शुरुआत होगी, पॉजिटिव चेंज होंगे, यही मैसेज है। कोई बड़ी अथॉरिटी आपको दी जाएगी, आप बड़े पद पे सिलेक्ट किए जाएंगे, आप एक स्पिरिचुअल गुरु बन सकते हैं या ऑफिस में बॉस हैं या फिर मैनेजर हैं, कोई लीडरशिप क्वालिटी है, आपको कोई ऐसा काम दिया जाएगा जिससे आप लोगों को लीड करेंगे। एक अथॉरिटी वाला काम आप करते हुए दिखाई दे रहे हैं, काउंसलिंग करते हुए दिखाई दे रहे हैं, लोग आपको सुन रहे हैं, लोग आपको फॉलो कर रहे हैं। नंबर फोर की यहाँ पे वाइब्रेशन है, आप या आपके पार्टनर यहाँ पे हो सकते हैं। Number four, suffering in silence. देखिए आपको कभी-कभी बीच में ऐसा लगेगा कि आप अकेले हैं, लेकिन देखिए नंबर नाइन की एनर्जी है, आपको थोड़ा सा अपने ऊपर भी काम करने की जरूरत है। आगे जाके ऐसा ना हो कि आप ज्यादा घमंड में ना आए, क्योंकि यहाँ पे ये चीजें हैं, अकेले ना रह जाए, आपको सबको एक साथ लेके भी चलना है, क्योंकि जब सक्सेस मिलेगी तो हो सकता है घमंड और ईगो आपके अंदर आए, तो वो चीज़ें मुझे नहीं दिख, अम, मतलब आप भी नहीं देखना चाहेंगे अपने अंदर, क्योंकि ऐसा करने पे आपका कोई लॉस या हार्ट अटैक हो सकता है। यहाँ पे मुझे ये कार्ड नजर आ रहा है, तो इन सब चीज़ों से आप अवॉइड रहे। नंबर तीन की भी यहाँ पे एनर्जी है। Number nine, Libra, Aquarius, Gemini, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, ये सब एनर्जी मुझे यहाँ पे दिख रही है। अ, राशियों की अगर मैं बात करूँ, नंबर्स मैंने आपको बताए हैं और मैंने आपको, अ, लेटर भी बताए हैं, आप समझ सकते हैं। ये रीडिंग आपको लिए जिसको भी रेजोनेट हो रही है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इतनी ब्यूटीफुल रीडिंग है आपके लिए। जो भी इंपॉर्टेंट मैसेज थे रीडिंग में मैंने दिए हैं, आपकी लाइफ में पॉजिटिव चेंज आकर ही रहेगा। नेगेटिव थॉट्स से एक तो दूर रहना है और घमंड से दूर रहना है, यही एक वार्निंग है जो आपको मिली है आज की रीडिंग में। बाकी सब बहुत अच्छा है आपके लिए। तो मिलती हूँ मैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।